ये हैं दुनिया के 10 सबसे बड़े स्कूल, भारत का एक स्कूल है पहले नमबर पर क्या आप जानते हैं कि दुनिया के 10 बड़े स्कूलों में पहले नमबर पर भारती स्कूल है इसके बाद बाकी 9 दुनिया के बाकी हिस्सों में हैं लेकिन कोई भी बच्चो की तादात और इमारत के शेतरफल के हिसाब से उस स्कूल के आसपास नहीं है पर इन बाकी नो स्कूलों की अपनी खासियते हैं इन स्कूलों में बच्चे भले ही कम तारात में पढ़ते हैं लेकिन यहाँ जगा इतनी है कि संख्या को बढ़ाया जा सकता है यह स्कूल खूबसूरती में एक दूसरे को टक कर देते हैं सिटी मॉंटिसरी स्कूल लखनाउ भारत इस स्कूल की विशाल इमारत उपस्तिती और आकार में महल जैसी है स्कूल में लगबग धाई हजार शिक्षक हैं सबसे बड़े स्कूल के रूप में इसे साल 2000 के लिए गिनिस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जगा मिली स्कूल में 58,000 चातर है श्रॉस स्लेम स्कूल बॉडन बुटन बर्क जर्मनी इस स्कूल की विशाल इमारत है दक्षनी जर्मन में यह सबसे बड़ा शेक्षनिक संस्थान है स्कूल देखने में किसी महल जैसा लगता है स्कूली बच्चों की भीड आस पास के लॉन में खूब इंजॉय करती है यहां के लॉन देखने में बेहत खूबसूरत दिखने में किसी बगीचे की तरह लगते हैं दुनिया के सबसे बड़े स्कूलों में शामिल ये स्कूल मॉडिलर तकनीक पर बनाये गया है यहां पर पढ़ने वाले बच्चों की तदार तो जादा नहीं है लेकिन जरूरत पढ़े तो असानी से कई गुना बढ़ाये जा सकता है वर्तमान में स्टूरेंट की शमता दो हजार शातरों से अधिक नहीं है यहां का स्ट्रक्चर इतना खूबसूरत है कि देखें तो पलक भी न चपकाएं जिल आर्ट स्कूल मॉस्को रूस यह लिक्चेव के पूर्व शेत्र मिस्थित है जहां थानिये निवासियों के अकांग शाएं अभी भी शॉपिंग सेंटर और अवासिय गगन चुम्बी इमारतों के अलावा कुछ बनाने में काम्याब रही बेशक लगनाओं के पहले स्टान वाले स्कूल से तुलना करना असंबव है लेकिन रूस में यह एक ही छट के नीचे सबसे वड़ा स्टानिक संस्थान है क्वीन एथल बुर्गा कॉलेज यॉर्क यॉनाइटिड किंडम कैंड का एथल बुर्गा जिसे टाटा के नाम से भी जाना जाता है नौर्थंब्रिया का एक प्राचीन साशक और पहले सेक्सन संतों में से एक था यह स्कूल उसके नाम पर है देश के उतरी भाग में स्थित है देखने में तो प्राचीन महल जैसा लगता है लेकिन इसे बलकि सदी के शिरुवाती 20 के दशक में बनाया गया यह आदुनिक शाली करण से बना है पर भाव शाली आकार के बावजूद छात्रों की संख्या अपेक शाकरत मामूली है यहां डेड़ हजार से अधिक स्टूडेंट नहीं है पेरा सेट एलिमेंटरी स्कूल रेस्टाउन यूएस से इसकी इमारत बहुत विशाल है हाला की देखने में ऐसा नहीं लगता क्योंकि इसका दिकाश भाग तैकाने में स्थित है इस तरह के एक अजीब इंजिनरिंग समाधान को थर्मल उर्जा बचाने के लिए डिजाइन किया गया है शेक्षन संस्तान 70 के दर्शक्त में बनाया गया था जो की पश्शिम को पीड़ा देने वाले उर्जा संकट की प्रिष्ट भूमी के खिलाफ था यहां अध्यन करना बहुत आराम दायक नहीं है इंटरनेशनल स्कूल अबुधावी सिंक्त अरब अमिराथ इस भवन की चार दिवारी के भीतर डेड़ हजार से अधिक विध्याती पढ़ सकते हैं इस अमिराथ के अधिकांश स्कूलों की तरह यह एक बड़े पैमाने पर और नई तकनीक के साथ बनाया गया है यहां की फिजिकल और कैमिकल लेबर्टरी अमेरिका और ये विश्विध्या लोग को ठकर दे सकती है जो इस जगा के बारे में नहीं जानता वे एक नजर में इसे देख कर इस इमारत को निजी संपती या विक्तोरियन इंग्लेंड के किसी महान व्यक्ती का आवासी एगर मान सकता है ये देखने में इतना खूबसूरत है वास्तब में यह एक ऐसा स्कूल है जिसे देश के सबसे पुराने और सबसे बड़े स्कूलों में से एक माना जाता है यह 17वी सदी के शिरुवाती तीसरे हिस्से में स्थापित किया गया था और बेहत प्रभावशाली दिखता है Watershed School, Boulder USA संयोग की बात है कि शेक्षिन संस्थान संग्रहें में नहीं था हाला कि इसे शेत्रफल के अधार पर बड़ा नहीं कहा जा सकता अगर स्कूल के काईदे कानून के हिसाब से देखा जाए तो ये इमारत उस तरह से नहीं बनाई गई यहाँ कक्षाएं बंद कमरो जैसी नहीं है यहाँ सडके और पार्ख हैं जोग्राफी को बायलोजी के साथ में खुले में जंगल के किनारे पढ़ाया जाता है यहाँ कोई सिमाएं या रूडियां नहीं है